हेलो दोस्तों, STOCK MARKET STV के एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। Swing Trade Opportunity के इस वीडियो में आज हम तीन स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि उनमें कैसा मौका बन रहा है। दोस्तों, आपसे मेरा सिर्फ इतना अनुरोध है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें।
इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ ही अगर आपको यह वीडियो पसंद है और यह जानकारी पूर्ण लगता है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें।
तो आज का हमारा पहला stock Clean Science and Technology Limited है। ये 16,322 करोड़ की मार्केट कैप वाली एक स्मॉल कैप कंपनी है। ये स्टॉक मंगलवार 10 सितंबर 2024 को 2.78% यानी कि बयालीस रुपए और 70 पैसे बढ़कर एक हजार पाँच सौ अठहत्तर रुपए और पचानवे पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये स्टॉक स्ट्रांग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई एक हजार छह सौ नब्बे रुपए है और बावन वीक लो एक हजार दो सौ तैंतालीस रुपए है। स्टॉक ने हाल के दिनों में एक हजार चार सौ बासठ रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence एक हजार पाँच सौ छियासी रुपए और पैंसठ पैसे, इसका दूसरा resistence एक हजार छह सौ सैंतीस रुपए और पंद्रह पैसे और इसका तीसरा resistence एक हजार छह सौ इक्यानवे रुपए और पंद्रह पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा एक हजार चार सौ अठहत्तर रुपए और पैंसठ पैसे, इसका दूसरा support होगा एक हजार चार सौ एक रुपए और तीस पैसे और इसका तीसरा support होगा एक हजार तीन सौ तीस रुपए और तीस पैसे। दोस्तों, यह स्टॉक यहां से सीधा ऊपर की तरफ जा सकता है या इस स्टॉक में यहां से थोड़ी सी रिट्रेसमेंट भी आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर इस स्टॉक में अगर कोई भी रिट्रेसमेंट आता है तो उस रिट्रेसमेंट में अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा दूसरा स्टॉक Havells India लिमिटेड है। ये एक लाख अठारह हजार छह सौ अड़तीस करोड़ की मार्केट कैप वाली एक लार्ज कैप कंपनी है। ये स्टॉक मंगलवार 10 सितंबर 2024 को एक दशमलव पाँच नौ परसेंट यानी कि तीस रुपए और पाँच पैसे बढ़कर उन्नीस सौ बाईस रुपए और पैंतालीस पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर यह स्टॉक स्ट्रांग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई उन्नीस सौ पचासी रुपए और चालीस पैसे है और बावन वीक लो एक हजार दो सौ बत्तीस रुपए और पचासी पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में एक हजार सात सौ बयासी रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence उन्नीस सौ पैंतालीस रुपए और नब्बे पैसे, इसका दूसरा resistence दो हजार सत्रह रुपए और पच्चीस पैसे और इसका तीसरा resistence दो हजार चौरानवे रुपए और पैंतीस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा एक हजार आठ सौ इक्कीस रुपए और पचपन पैसे, इसका दूसरा support होगा एक हजार सात सौ तैंतीस रुपए और पचपन पैसे और इसका तीसरा support होगा एक हजार छह सौ चवालीस रुपए और पचासी पैसे। दोस्तों, यह स्टॉक यहां से सीधा ऊपर की तरफ जा सकता है या इस स्टॉक में यहां से थोड़ी सी रिट्रेसमेंट भी आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर इस स्टॉक में अगर कोई भी रिट्रेसमेंट आता है तो उस रिट्रेसमेंट में अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। तो आज का हमारा तीसरा stock Tata power company limited है। ये एक लाख तैंतीस हजार पाँच सौ सत्रह करोड़ की मार्केट कैप वाली एक लार्ज कैप कंपनी है। ये स्टॉक मंगलवार 10 सितंबर 2024 को 6.58 परसेंट यानी कि सत्ताईस रुपए और 50 पैसे बढ़कर चार सौ पैंतालीस रुपए और 35 पैसे पर बंद हुआ है और तकनीकी तौर पर ये स्टॉक स्ट्रांग होता हुआ भी नजर आ रहा है। स्टॉक का बावन वीक हाई चार सौ इकहत्तर रुपए है और बावन वीक लो दो सौ तीस रुपए और अस्सी पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में चार सौ ग्यारह रुपए के आसपास support लेने के बाद अब अप मूव के इंडिकेशन दिखाना शुरू किया है। अब जो इसका टारगेट निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence चार सौ सैंतालीस रुपए और पचहत्तर पैसे, इसका दूसरा resistence चार सौ तिरसठ रुपए और साठ पैसे और इसका तीसरा resistence चार सौ अठहत्तर रुपए और पैंतालीस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या इन levels से भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा चार सौ बारह रुपए और पैंतीस पैसे, इसका दूसरा support होगा तीन सौ छियानवे रुपए और पचपन पैसे और इसका तीसरा support होगा तीन सौ इक्यासी रुपए और पचास पैसे। दोस्तों, यह स्टॉक यहां से सीधा ऊपर की तरफ जा सकता है या इस स्टॉक में यहां से थोड़ी सी रिट्रेसमेंट भी आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इस स्टॉक में एक या दो परसेंट या फिर फर्स्ट support पे स्टॉप लॉस रख के लास्ट क्लोजिंग प्राइस से थोड़ा ऊपर नीचे या तो फिर इस स्टॉक में अगर कोई भी रिट्रेसमेंट आता है तो उस रिट्रेसमेंट में अपने एनालिसिस के हिसाब से एंट्री बनाया जा सकता है। दोस्तों, यह वीडियो केवल और केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है, इनमें कोई बाई सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। आपको व्यापार करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श करने की सलाह दी जाती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।